हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज हम उत्तराखंड के अंदर जो lt टीचर की वैकेंसी आई है, भर्ती आई है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। हालाँकि भर्ती के बारे में, वैकेंसी के बारे में मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन बहुत सारे बच्चों के डाउट थे और उन कमेंट के आधार पर इस पूरे के पूरे नोटिफिकेशन पर डिस्कस करना जरूरी हो गया है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन थे बच्चों के कि अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, सीटेट जरूरी है या नहीं है, उत्तराखंड टेट चाहिए या नहीं चाहिए, यानी ऐसे वैसे क्वेश्चन नहीं थे, बाकी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों के थे और जो जानना सबके लिए बहुत जरूरी भी है। तो आइए मैं आपका डिटेल में आपको इसके बारे में बता देता हूं कि क्या-क्या चीजें इसमें पूछी गई हैं। सबसे पहली चीज, फॉर्म भरने की जो डेट है वो 19 अक्टूबर से लेकर के आपकी 4 दिसंबर तक चलेगी और फीस की फॉर्म की डेट जो है, फीस की जो डेट है वो 6 दिसंबर तक आपकी रहेगी। अप्रैल जो होगा वो एग्जाम जो होगा वो अप्रैल के महीने में होगा, अप्रैल 2021 के अंदर। उसके अलावा आप लोग इस टोल फ्री नंबर के ऊपर कॉल करके भी कोई डाउट जो अगर आपको उत्तराखंड बोर्ड से पूछना है कुछ तो आप कर ले सकते हैं जानकारी। अच्छा, उसके अलावा बाकी चीजें जो हैं वो हर प्रकार की जो अपडेट है वो आप लोगों को वेबसाइट पर भी मिलती रहेगी और उसके साथ साथ जो आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और जो ईमेल आईडी डालेंगे उसके ऊपर भी आप लोगों को बोर्ड जो है वो एग्जाम वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन देगा। अब दूसरी चीज जरूरी ये है कि कौन से कौन से सब्जेक्ट की वैकेंसी है और कौन से कौन से इसमें कितने पोस्ट हैं, एक बार इसके ऊपर भी डिस्कस जरूरी है। सहायक अध्यापक इन्होंने क्या है जो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों मंडलों के लिए अलग-अलग इन लोगों ने पोस्ट दिखाई है और उसी प्रकार आप लोगों को भी समझना है। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं उत्तराखंड के अंदर दो रीजन में इसको फॉर्मली बांटा गया है, एक आपका गढ़वाल रीजन और दूसरा आपका कुमाऊं रीजन। सबसे पहले ये गढ़वाल की बात यहाँ कर रहे हैं। इसमें एक एक सब्जेक्ट पोस्ट की बात करें, सहायक अध्यापक यानी lt टीचर हिंदी की बात यहाँ है, उसके साथ lt टीचर अंग्रेजी आपका इसके साथ इन्होंने दिया है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे lt टीचर आपका मैथमेटिक्स गणित का है, साइंस का आपका है, उसके साथ जनरल है और बाकी में भी अलग-अलग उसमें सभी पोस्टों का जिक्र यहाँ पर हो रहा है। ध्यान से देखेंगे तो ये इस प्रकार मिलेगा आपको। जैसे ये lt टीचर हिंदी का है तो यहाँ पर ये वाले 61 वाला, और सहायक अंग्रेजी वाला जो है वो 51 वाला। ये सिर्फ किसके हैं, ये गढ़वाल रीजन की बात हो रही है। उसके साथ साथ आपको कुमाऊं के भी यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। एक तो सबसे पहले आपको लिए जानना ये जरूरी है। अब इसके अलावा lt टीचर आर्ट का है, lt टीचर आपका व्यायाम यानी फिजिकल एजुकेशन पीटी पीटी का है, उसके अलावा गृह विज्ञान होम साइंस का आपका है, कॉमर्स यानी वाणिज्य के लिए आपका लेक्चरर का है, और म्यूजिक का आपका है, उर्दू का आपका lt टीचर है।
ये टोटल तो आपका तीन सौ अड़सठ इस, इस, इस कैटेगरी के अकॉर्डिंग, और यहाँ टोटल अगर देखेंगे तो पाँच सौ सड़सठ, ये तो हैं आपके लिए गढ़वाल रीजन के नंबर एक के ऊपर। नंबर दो पर बात करें lt अध्यापिकाओं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है मेल का अलग होगा और फीमेल का अलग होगा, ये भी आपको समझना है, क्योंकि जो महिला स्कूल हैं या जो आपके गर्ल्स स्कूल हैं, गर्ल्स स्कूल के अंदर सिर्फ महिला ही टीचर लग सकती हैं। इसके लिए इसीलिए इन लोगों ने बताया है, अलग-अलग बांट रखा, इतनी पोस्ट महिलाओं के लिए हैं, इतनी पुरुषों के लिए हैं। जो पोस्ट महिलाओं के लिए हैं उनमें सिर्फ महिलाओं की ही सिलेक्शन होगा, और जो पोस्ट ओपन में है या पुरुष के लिए हैं उनके अंदर महिला और पुरुष जो हैं वो दोनों के दोनों जो है सिलेक्शन ले सकते हैं। तो इस प्रकार लड़कियों के लिए, गर्ल्स के लिए, महिलाओं के लिए डबल फायदा है, क्योंकि जो सीट फीमेल की हैं उनमें तो सिर्फ महिलाएं आएंगी, और जो पुरुष की हैं या मेल की हैं या जनरल की हैं उनमें महिला और पुरुष जिसके नंबर ज्यादा होंगे उसका सिलेक्शन होगा। ये चीज भी आपको एक बार देख लेनी अच्छे से। यहाँ पर भी गढ़वाल के बारे में बताया गया है, जो सीधी भर्ती के लिए महिला शाखाओं के आधार पर यहाँ पर कहा गया, तो इसमें भी आपके लिए सेम इस तरीके की पोस्ट होंगी। इनको भी एक बार अच्छे से, सब्जेक्ट सारे के सारे आपको सेम मिलेंगे, लेकिन सिर्फ वो महिला का, पुरुष का और गढ़वाल का और कुमाऊं रीजन का जो डिफरेंस है उसको आप लोगों को एक बार अच्छे ध्यान से देख लेना है। ये चार नंबर, चार नंबर तक आपके लिए गढ़वाल का रहेगा। उसके बाद यहाँ पर ये बी वन में आपका कुमाऊं मंडल के लिए आ गया। यहाँ पर भी आप लोगों को सेम दिखेंगे, चाहे हिंदी टीचर का हो, चाहे आपका इंग्लिश टीचर का हो, चाहे मैथमेटिक्स का हो, चाहे साइंस का हो, चाहे आर्ट का है, व्यायाम का है, संस्कृत का है, म्यूजिक का है, उर्दू है, वाणिज्य है, पंजाबी है, बंगला है, ये भी। तो इस तरीके से आपको सभी सब्जेक्टों के आप इस पीडीएफ को मैं आपको प्रोवाइड भी करवा दूंगा, ज्यादातर बच्चों को के पास ऑलरेडी होगी भी। तो ये चीज तो इसके लिए है, यानी कि जो बच्चों का ये डाउट है ना सर कितने पोस्ट हैं, किस सब्जेक्ट के कितने पोस्ट हैं, ये जानकारी उनके लिए जरूरी है जो ये जानना चाहते हैं कि कितने पोस्ट हैं, मेरे सब्जेक्ट के कितने हैं, महिला के कितने हैं, ओपन में कितने हैं, गढ़वाल में कितने हैं, कुमाऊं में कितने हैं, ये तो उनके लिए है। अब उसके अलावा ये क्या कहता है, महिला शाखा के अंतर्गत सहायक अध्यापक के पद पर महिला अभ्यर्थियों से भरे जाएंगे, सामान्य शाखा के पद महिला और पुरुष दोनों के लिए होंगे। ध्यान रखें, जहां महिला स्कूल हैं, जो पोस्ट महिलाओं के लिए उसमें सिर्फ महिला, और जो जनरल में आता है उनमें महिला पुरुष दोनों फाइट करेंगे। दूसरी चीज ये कहता है कि आवेदन पत्र में अभ्यर्थियों को साठ प्रतिशत सामान्य, साठ प्रतिशत महिला, विभागीय दस प्रतिशत सामान्य तथा विभागीय दस प्रतिशत महिला कोटे के अवसर ही चयन के लिए उपलब्ध आपका होगा। दूसरी चीज, सीधी भर्ती साठ परसेंट तथा विभागीय लिखित दस परसेंट सीधी भर्ती परीक्षा दोनों मंडलों हेतु एक ही डेट में और एक ही समय होगी। ये भी याद रखना है। अगर मान लो जुलाई के अंदर ये बोल रहे हैं, मान लो पंद्रह जुलाई है, बीस जुलाई है, पच्चीस है, जो भी डेट होगी, सेम डे गढ़वाल हो या कुमाऊं हो, दोनों जगह सेम डे और सेम टाइमिंग पर आपका एग्जाम होगा। ये भी आपको देखना है ताकि अलग-अलग वो उसमें कोई कंफ्यूजन ना हो।
परीक्षा परीक्षण कार्यक्रम समय समय पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित मानदंड और मानकों के अनुसार आपका मान्य होगा। अब उसके अलावा वेतनमान की बात करेंगे तो चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार चार सौ, यानी जो वेतन आयोग सेवंथ है, लेवल सेवन के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। पद का स्वरूप अराजपत्रित, स्थायी, अंशदायी, पेंशन युक्त, जो आमतौर पर नोटिफिकेशन में होता है। अगर शैक्षणिक अग्रता की बात, अर्हता की बात करें, यानी एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन की बात होगी, तो उसके लिए इन लोगों ने सब्जेक्ट वाइज लिस्ट बनाया है। जैसे सहायक अध्यापक का, सहायक अध्यापिका सामान्य की बात होगी, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी यूनिवर्सिटी से जो ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, इतिहास विषयों में से किन्हीं दो विषयों के साथ आपका ग्रेजुएशन हो, परंतु दो विषयों में से एक विषय तृतीय वर्ष तक तथा एक विषय द्वितीय वर्ष तक अनिवार्य रहा हो। कई बच्चे क्या कर, कईयों का क्या होता है, जैसे ग्रेजुएशन में कोई सब्जेक्ट लिया, बच्चे बोलते हैं कि सर फाइनल ईयर तीनों साल मेरे पास ये था, लेकिन ये सब्जेक्ट मेरे पास दो साल तक था। तो यहाँ ये कहता है कि ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री, इनमें से कोई दो विषय हो, एक विषय आपका तीनों साल हो, एक आपका दो तक चल सकता है, और अगर दोनों, दोनों के दोनों तीनों साल है तो और बढ़िया रहेगा। तो दूसरी कंडीशन ये कहता है किसी राजकीय सरकार से मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान या महाविद्यालय से lt डिप्लोमा या विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से बीएड की उपाधि हो, अथवा अगर ये नहीं है, बीएड वाला सेकंड वाला क्लोज नहीं है, तो फिर एनसीईआरटी के क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान से चार साल का वर्षीय का इंटीग्रेटेड कोर्स बीएड जिसको बोलते हैं वो आपका हो, वो भी आपका ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के यानी दो विषय के साथ उत्तीर्ण हो। उसके अलावा सब्जी सब्जेक्टों का आपका सेम कंडीशन मिलेगा, ये चीज आप लोग देख लेना है। जैसे गणित की है, गणित में ये क्या कहता है कि किसी भी यूनिवर्सिटी से आपका ग्रेजुएशन हो, गणित एवं भौतिकी विज्ञान विषयों के साथ विज्ञान के साथ विज्ञान स्नातक की उपाधि, परंतु तृतीय वर्ष में गणित अथवा भौतिकी विज्ञान विषय तथा प्रथम दो वर्षों में गणित और भौतिकी विषय अनिवार्य रूप से हो। ये आपके लिए मैथमेटिक्स के वालों के लिए है, और बाकी के लिए भी आप लोग थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे साइंस वालों के लिए है तो इसमें साइंस के लिए कहता है रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान आपके होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन के दौरान, और बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी। और उसके अलावा हिंदी की बात अगर होगी तो हिंदी में भी आपके लिए सेम है। हिंदी में थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ एक बार। किसी यूनिवर्सिटी से हिंदी साहित्य जो अंतिम वर्ष तक अनिवार्यता रहा हो और उसके साथ स्नातक उपाधि उत्तराखंड विश्वविद्यालय शिक्षा परिषद, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा समकक्ष शिक्षा परिषद से इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा समक समकक्ष परीक्षा संस्कृत विषय के साथ उत्तीर्ण की हो। यदि किसी अभ्यर्थी के पास इंटर स्तर पर संस्कृत विषय न रहा हो तो स्नातक स्तर पर संस्कृत विषय के रूप में उसके पास अवश्य हो। ये भी कंडीशंस है। उसके अलावा बाकी सब्जेक्टों को भी आप लोग ध्यान से देख लेंगे, ये भी आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान, क्योंकि बहुत ज्यादा लंबी वीडियो नहीं तो बन जाएगी। जिन बच्चों को जरूरी सवाल जिनके हैं वो भी मैं एक बार दिखा देता हूँ। उसके अलावा बाकी चीज ये क्या कहता है, जो सीटेट वाले बच्चे जो बार बार पूछते हैं ना कि सर सीटेट जरूरी है या नहीं है, तो सीटेट वालों के लिए भी आपको बता देता हूँ, सीटेट हो या फिर आपका उत्तराखंड टेट हो, दोनों में से एक आपका होना जरूरी है। इन्होंने कहा है कि आपका यू, यू टेट हो या फिर सी टेट हो, खास करके क्योंकि लेवल टू चाहिएगा, lt teacher है तो लेवल टू चाहिएगा, आपका टीजीटी चाहिएगा, तो ये आपके लिए जरूरी है, इसको भी आपको समझना है। और उत्तराखंड टेट या फिर आपका सी टेट कोई भी एक आपके लिए जरूरी है। अच्छा, नंबरों की जहां तक बात है, अनुसूचित जाति के लिए महिला के लिए सिक्सटी, भूतपूर्व सैनिक के लिए सिक्सटी और बाकियों के लिए भी आप देख सकते हो। अनुसूचित जनजाति के लिए भी सिक्सटी, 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 एपीवाई के लिए पचहत्तर, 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 पचहत्तर और आ के वे ninety, seventy five, seventy five, seventy five और जनरल के लिए भी आपका ninety, seventy five, seventy five, seventy five और भूतपूर्व सैनिक और फिजिकल चैलेंज के लिए। और बाकी चीजें, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम राष्ट्रीय, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त आपका होना चाहिए। और बाकी जो नंबरों की कंडीशंस वाली बात है, लिखित परीक्षा हेतु पद के अनुसार पाठ्यक्रम होगा। चयन के लिए सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा दो घंटे की लिखित परीक्षा होगी, जिसमें शैक्षणिक अभ्यर्थी शिक्षण कला तथा संबंधित विषय के प्रश्न होंगे। ये कहता है कि सौ नंबर का पेपर होगा, सौ अंकों के होंगे, पेपर होगा, सौ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप इसको मान सकते हैं। एमसीक्यूज बेस्ड होगा, दो घंटे का आपका एग्जाम होगा। शैक्षणिक अभ्यर्थी शिक्षण कला और संबंधित विषय के आपके इसमें प्रश्न होंगे। लिखित परीक्षा में समान अंक आने प्राप्त आने पर आयु में ज्येष्ठ अभ्यर्थी को, अरे दो बच्चों के अगर इक्वल मार्क्स आ जाते हैं तो फिर जो ज्येष्ठ अभ्यर्थी है उसको चयन सूची में ऊपर रखा जाएगा, ये भी आपको देख लेना है। लिखित परीक्षा में लिखित परीक्षा हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में आपके लिए होगी। लिखित परीक्षा दोनों मंडलों में एक ही तिथि एक ही समय के अकॉर्डिंग होगी। सामान्य व ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों को पैंतालीस प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को पैंतीस प्रतिशत अंक लाना कंपलसरी है। ये मिनिमम मार्क्स है। जो जनरल और ओबीसी के स्टूडेंट हैं वो कम से कम पैंतालीस प्रतिशत नंबर होने चाहिए। अगर पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स नहीं हुए तो फिर आप बाहर हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। ये एक मिनिमम क्राइटेरिया बनाया है। और जनरल अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए एस सी एस टी के लिए ये 35% तक होना जरूरी है। उसके अलावा बाकी चीजों की मैं बारे में बता देता हूं। ये कहता है कि नेगेटिव मार्किंग होगी। लिखित परीक्षा प्रश्न पत्र मूल्यांकन में प्रत्येक सही उत्तर का एक अंक व प्रत्येक गलत उत्तर गलत हेतु एक बटा चार ऋणात्मक अंक दिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग जो है वो 0.25 है, यानी वन बाई फोर है। एक क्वेश्चन अगर, अगर आपने एक क्वेश्चन गलत किया तो 0.25 मार्क्स कटेगा, यानी चार क्वेश्चन अगर गलत कर दिए तो आपका एक नंबर कट जाएगा पहले जो आपने कमाए थे उनमें से। अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा की प्रश्न बुकलेट परीक्षा के पश्चात अपने साथ ले जाने की अनुमति दी जाएगी। लिखित परीक्षा के ओएमआर जो सीट होगी ट्रिप्लिकेट में होंगे। ओएमआर उत्तर पत्र की द्वितीय प्रति अलग से संरक्षित रखी जाएगी। और बाकी जो चीजें हैं और भी इसमें कुछ चीजें ऐसी जो आपके लिए जरूरी हैं। अच्छा, study material all over India में आपको गाँव में रहते हो, शहर में रहते हो, पूरे भारत में हमारा बाई कोरियर जाता है। उसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में नंबर है और eight double four seven four one zero one zero eight, eight double four seven four one zero one zero eight के ऊपर आप कॉल करके या व्हाट्सएप पर बात करके आप ऑर्डर कर सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर अपना नाम, अपने सिटी का नाम, अपना सब्जेक्ट कौन सा है और साथ में lt लिखकर व्हाट्सएप कर दीजिए, ताकि जरूरी इंफॉर्मेशन आपको और भी समय समय पर आते रहे। गलत उत्तरों के दंड की बात, ये इसमें साफ साफ कहा कि अगर चार क्वेश्चन गलत किए तो एक नंबर कट जाएगा, ये भी ध्यान रखना है। और दूसरी चीज, अगर आपने दो ऑप्शन, मान लो कुछ बच्चे दो ऑप्शन को क्लिक कर देते हैं या दो ऑप्शन को आप लोग गोलदारों को गोल कर देते हो, तो अगर आपने दो को सेलेक्ट किया और उनमें से एक सही भी निकला तो भी आपका वो गलत ही माना जाएगा, क्योंकि ऐसा ऑप्शन इसमें नहीं होता है, वो सुविधा यहाँ पर नहीं है। एज की अगर बात करें तो आयु गणना की निश्चायक तिथि 1 जुलाई 2020, 1 जुलाई 2020 के अनुसार जो आपकी एज होनी चाहिए वो कम से कम 21 साल और अधिक से अधिक 42 साल होनी चाहिए। कम से कम 21 साल और ज्यादा से ज्यादा 42 यानी 42 इयर्स आपकी होनी चाहिए। और बाकी जो है वो अलग-अलग जो रूल होते हैं स्टेट सेंटर के, वो आपके अकाउंट इसमें हो जाएंगे। तो ये सारे की सारी अनापत्ति प्रमाण पत्र, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए अगर आप सरकारी और सरकारी सेवा में अभी तो विभाग से आपको बनवाना है। राष्ट्रीयता की बात होगी, सेवा में किसी पद पर सीधी भर्ती के लिए आवश्यक है भारत का नागरिक हो, तिब्बती शरणार्थी जो अभ्यर्थी स्थायी निवास के आशय से पहली बार से, इस तरीके का आपका रहेगा। ये जो जनरल सी चीजें हैं उसके बारे में। अच्छा, अदर स्टेट वालों की जहां तक बात है, ये कहता है कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गह के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल व इंटरमीडिएट अथवा उनके समक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से प्राप्त की हो। ये कंडीशन आपको देख लेनी है। आप अप्लाई तभी कर पाएंगे अगर आप या तो उत्तराखंड के हों या फिर आपने उत्तराखंड से ही हाई स्कूल, इंटरमीडिएट या उसके बराबर कोई डिग्री प्राप्त की हो उत्तराखंड स्टेट से, अदरवाइज नहीं होगा। परंतु इसके अलावा सैनिक, अर्धसैनिक बलों में कार्यरत तथा राज्य सरकार अथवा उसके अधीन स्थापित स्थापित किसी राजकीय अर्ध संस्था शासकीय संस्था में नियमित पदों पर नियमित नियुक्त नियमित रूप से नियुक्त कर्मियों एवं केंद्र सरकार अथवा केंद्र सरकार के सार्वजनिक उपक्रमों में नियमित पदों पर नियमित रूप से उत्तराखंड में कार्य करता है ऐसे कर्मी जिनकी सेवाएं उत्तराखंड से बाहर स्थानांतरित नहीं हो सकती हैं, स्वयं अथवा उनके पत्नी पति जैसी स्थिति में हो उनके पुत्र पुत्री राज्याधीन सेवाओं में समूह ग के सीधी भर्ती पर चयन कर सकते हैं। ये भी कंडीशन इन लोगों ने यहाँ पर रखी है उन लोगों के लिए जो इसमें योग्यता है। और बाकी सारी चीजें सेम हैं जो मैंने आपको बताई, वो सारी चीजें आप लोगों को ध्यान से एक बार देख लेनी है। अच्छा, एक और कहता है कि किसी भी ऐसे अभ्यर्थी को सेवा में किसी पद पर नियुक्त नहीं किया जाएगा यदि वह शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है और किसी ऐसे शारीरिक दोष से युक्त नहीं हो जिससे उसे अपने कर्तव्यों का पालन करने में दिक्कत आए, तो उसके लिए भी यहाँ पर इन्होंने ऑब्जेक्शन रखा है। और बाकी सारी चीजें सेम है, चाहे वो भूतपूर्व सैनिकों के लिए हो, चाहे आपका वीकर सेक्शन वालों के लिए हो, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वालों के लिए, सबके लिए अलग अलग कंडीशन है। आवेदन ऑनलाइन जो आवेदन होगा वो W W W dot S S S C dot U K dot G O V dot in की वेबसाइट पर आपको देखना है। और, और किसी प्रकार का डाउट है तो आप लोग वो पूछ सकते हैं। Net banking, debit card, credit card और सीएससी के अंदर जहां से चाहे वहां से आप पेमेंट कर सकते हैं। फोटो का साइज, पासपोर्ट साइज अधिकतम पचास के बी, स्कैन की हुई हस्ताक्षर का साइज अधिकतम पचास के बी, बाएं अंगूठे का निशान अधिकतम पचास के बी, ये सब तैयार करके रखें। अगर आप खुद अपना फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो ये चीज आपको एक बार ध्यान रखनी पड़ेगी, अदरवाइज एट ए टाइम आपको फिर समस्या हो सकती है। बाकी सब कुछ हिंदी में दिया गया है, आप लोग इजीली पढ़ सकते हैं। किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर लीजिए।